आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
गिवन क्वेश्चन में हमसे बोला है perennial plant differs from biennial in. जो पेरेनियल प्लांट होता है, ठीक है, वो जो है biennial प्लांट से कैसे डिफर करता है। तो जो पेरेनियल प्लांट होते हैं, ठीक है, जो पेरेनियल प्लांट होते हैं हमारे, है ना, वो क्या करते हैं कि वो जो पेरेनियल प्लांट होते हैं वो क्या करते हैं कि वो जो है बहुत लॉन्ग टाइम के लिए रहते हैं, लिव फॉर लॉन्ग टाइम, यानी कि लॉन्ग टाइम के लिए रहते हैं। और जो biennial प्लांट होते हैं, ठीक है, biennial प्लांट जो हैं उनका क्या होता है कि उन्हें दो साल लगते हैं, दो साल लगते हैं, टू इयर्स लगते हैं अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने के लिए, ठीक है, लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने के लिए। तो अब हमसे जो ऑप्शंस पूछे हैं इनमें से देखना है कि कौन सा सही है। पहला बोला है हैविंग अंडरग्राउंड पेनिट्रेटिंग स्ट्रक्चर की जो मतलब पेरिनेटिंग प्लांट और पेरिनियल और biennial प्लांट है उनमें डिफरेंस क्या होता है कि उनमें जो है अंडरग्राउंड पेनिट्रेटिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं, तो ये गलत हो गया। फिर बोला है हैविंग एसेक्सुअल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स, तो ये भी गलत हो गया। फिर उसके बाद बोला है बीइंग ट्री स्पीशीज़, की वो ट्री की स्पीशीज़ हैं ये चीज़, तो ये भी गलत हो गया। फिर इसमें बोला है not dying after seasonal productive of flowers, तो ये ऑप्शन जो है हमारा ये क्या हो गया, ये हमारा सही ऑप्शन हो गया, क्योंकि इसमें क्या होता है कि ये जो है काफ़ी लॉन्ग टाइम के लिए रहते हैं और इनका क्या होता है कि ये जो है टू ईयर्स तक जो है इनकी लाइफ साइकिल जो है वो कंप्लीट टू इयर्स में होती है। तो ये क्या करते हैं कि ये जो है जो अब इनका जो सीजनल प्रोडक्शन होता है फ्लावर्स का, ठीक है, उसके बाद इनकी जो है डेथ नहीं होती है, लाइफ साइकिल कंप्लीट हो जाती है, उसके बाद जो है इनकी डेथ होती है, ठीक है। तो ये जो है हमारा सही ऑप्शन क्या हुआ यहाँ पर, हमारा सही ऑप्शन हो गया ऑप्शन फोर, यानी कि option D. So option D is the correct answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।